नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो उपयोगी, येवरिटिंग अबाउट उपकर्ण, मैं आपका दोस्त मुकेश, इस छोटे वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ, एकसिव फोमिंग वाशिंग मिशिन में क्यों होता है, उससे नुकसान क्या हो सकता है, और उससे छुटकरा आप कैसे पा सकते हो, तो एकसिव फोमिंग होता है दो करण से, एक आप ज़्यादा ज़ाग देने वाला डिटर्जन्ट यूज़ कर रहे हो, जो फ्रेंट लोड के लिए एक्चुली रेकमेंडेट नहीं है तो आप तुरंत इसे बदलिए तो यह लो फोमिंग डिटर्जेंट पौडर या लिक्विड और दूसरा रीजन है आप एक्सेसिव क्वांटिटी आप इस्तमाल कर रहे हो तो प्लीज रेड्यूज यार क्वांटिटी जो डिटर्ज ज्यादा जाग वाले डिटर्जेंट यूज करके या ज्यादा क्वांटिटी यूज करके तो इससे नुकसान क्या होगा कि आपका जो मिशीन का वाटर लेवल सेंसिंग जो डिवाइस है वो बिगड सकता है और जो ड्रेनेट सिस्टम में आपका मिशीन का वो मालफंक्शन कर सकता है और भी बहुत सारे चीज हो सकते हैं मिशीन में मालफंक्शन तो इसे आप तुरंट चेंज किजिए तो ये लो फॉर्मिंग डिटर्जेंट एंड रेकमेंडेट क्वांटिटी और फाइनली आप हर मेने में या धेड़ मेने में एक बार एम्टी ड्रम वाश चला आके देखिये तो आपका जो एक्सेस डिटर्जेंट बचा है मिशीन में वो सारा निकल के क्लीन हो जाएगा आप हर दिन जब डिटर्जेंट लगाते हो कुछ ना कुछ डिटर्जेंट रह जाता है मिशीन के सिस्टम में So this is the best solution, so please follow this for a better result thankyou for watching this video please like SHARE and SUBSCRIBE